डिवाइड और मॉटलेस ऑपरेटर के लिए हम दो वेरिबल ले जाता है जैसे कि A is equal to 5 B equals to 2 अगर हम A divided by 5 करें sorry A divided by B करते हैं तो 5 divided by 2 हो गया तो output की आना चाहिए quotient तो output check करते है quotient आगे 2 और इसी तरीके से remainder अगर चाहिए तो हम मॉटलेस कर देंगे तो remainder के आएगा 1 लेकि output वाना गया तो इनका use कहां पर होता है divide operator अभी हम further lectures में देखेंगे कि divide operator तो आपको जब 3 digit 4 digit number होता है तो उसके अंदर हम अगर once desert को हटाना चाहते हैं तो अगर हम 10 से divide करते हैं उसे तो last desert होती once desert होती वो हट जाती है क्योंकि हम divide कर रहे हैं उसमें क्योंकि quotient आता है ऐसे remainder का बहुत अच्छा use है कि हमें once place की desert हमार को अगर चाहिए कि once place पर कॉंसी desert है तो हम उसे mod कर देते हैं तो once solid by the 10 अगर हम mod कर देते हैं तो हमार को once desert मिल जाती है और उसको हम further अगर number का reverse करना है उसमें काम मेले सकते हैं अगर हमें number का sum करना है number जैसे कि 4,5,6 desert है तो 4 plus 5 plus 6 इस तरह की program में model operator काम में आता है है